हरे कृष्णा दोस्तों, मैं दीप्ति आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ हमारे YouTube channel सपनों के रहस्य फल में। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। आपके ऊपर भगवान की कृपा सदैव बनी रहे, आपका दिन मंगलमय हो। दोस्तों आज हम बात करेंगे कि सपने में यदि आपको लाल रंग का पानी यानी रेड वाटर दिखाई देता है तो इस सपने का क्या अर्थ होता है, इस सपने से आपको क्या फल प्राप्त होता है। आइए दोस्तों जानते हैं यह सपना आपके जीवन पर क्या प्रभाव डालता है। दोस्तों अगर आपको सपने में लाल रंग का पानी दिखाई देता है तो यह सपना आपके लिए सकारात्मक फल देने वाला सपना है। ऐसा सपना देखकर बहुत से लोग डर जाते हैं क्योंकि लाल रंग का पानी खून जैसा लगता है। पर दोस्तों यहाँ हम लाल रंग के पानी की बात कर रहे हैं। दोस्तों अगर आप सपने में लाल पानी को पीते हुए देखते हैं तो यह सपना दर्शाता है कि आपके अंदर सकारात्मक ऊर्जा का संचार होने वाला है। इसके अलावा दोस्तों यह सपना दर्शाता है कि वास्तविक जीवन में आप किसी रिश्ते में बंधे हुए हैं तो उस रिश्ते को आप पूरी वफादारी के साथ निभा रहे हैं और यह रिश्ता आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों अगर आप सपने में लाल नदी में खुद को तैरते हुए देखते हैं और नदी को पार कर लेते हैं तो यह सपना इस ओर इशारा करता है कि आने वाले समय में आप संकटों पर विजय प्राप्त करने वाले हैं। इसके साथ ही दोस्तों यह सपना आपके परिवार में खुशहाली आने का भी संकेत देता है। दोस्तों अगर आप सपने में लाल पानी में भगवान को अर्पित करते हुए देखते हैं तो यह सपना संकेत देता है कि आप अपने कार्यों को पूर्ण विश्वास के साथ सफलतापूर्वक पूरा कर लेंगे। यह सपना आपके अंदर की काबिलियत को दर्शाता है। कुल मिलाकर दोस्तों यह सपना आपके लिए अच्छा सपना होता है। दोस्तों अगर आप सपने में लाल पानी में नहा रहे हैं तो यह सपना दर्शाता है कि आप जिस भी कार्य क्षेत्र में काम कर रहे हैं उसमें आपको बहुत बड़ा लाभ प्राप्त होने वाला है। यह सपना सफलता का सूचक सपना माना जाता है। दोस्तों उम्मीद करती हूँ आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। दोस्तों अगर आपको हमारी दी हुई जानकारी अच्छी लगती है तो हमारे चैनल सपनों के रहस्य फल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें।